करनाटक विद्धान सवहार चुनवाओ की पढ़नाम आने सुन हो गया है अभी रुजहान जो सामने आए है अब तक वो अनपेक्षित नहीं है बलके अपेक्षित है जो यह अब माना जा रहा था कि गुजरात में इस बार मोदी को जा वो नाम है धरिंद्र दामोदर जास मोदी अर्था था हमारे देश के प्रहाम अफ्रे उन्हें सामने कर और आखर के दिनों में जिस प्रकार से भारतिय जन्ता पार्टी ने अपने पूरी टाकत वहां जो की प्रहाम मंत्री को वहां मैदान में उतारा कई रहलियां हुई भाशन में जन सभाय हुई और उसमें जो प्रतिसाद आन जन्ता का दिखना था हमारे ख़बरिया चैनलों के बात्य जाएगा जनौफ पुर्व जितने पुर्वा नुमान आये थे उपिलियन बोलाये थे फिर जो एक जित बोलाये उसमें कांग्रेस को बढ़त दिखाई दे रहे थे इससे लेकर करके बाहर के जन्ता पार्टी खेमे में चिता थी लेकिन वह दावा कर रहे थे कि देखिए त लेकिन अब तक अभी दीट सुबह के साहे रोबद रहे हैं और अभी तक जो रूशान सामने आये उसके अरुशार कर्णाटे की दो हजाजाज जोबीस विजहन सवा सीटों में 131 पर कॉंग्रेस अकेले आगे है अर्था बहुमत का जो जादू याक्रा 113 उससे भी आठ सी वो आगे है और दूसरी तरफ जो भारती जन्ता पार्टी है वो जो सौब के आकड़े को छूलने के बाद वो अब आकर के 77 परा गई है इस प्रकार अब यह कहा जा सकता है कि हलाके अभी भी मैं बता दो अभी जो रूजहानों व्लट फिर हो रहा है और अभी जो ताजाई सीथी कॉंग्रेस के पाले में 123 और बीजेपी को 77 सीथे आई है जेने इसको 22 आई है अभी अगर यह रूजहान परिवर्णाम में परिवर्थित होता है तो कॉग्रेस अकेले बल्बूते पर बहुमत की सरकार परारे में सफल हो सकती है अगर कुछ बहुत इलट फें अंति छड़ बनी हो गया यह धियान के बार बार में बता रहा है यह रुजहान है यह परिवर्णाम नहीं है लेकिन अमुमन कुछ एकाद प्रतिशत को छोड़ करके रुजहाने सही परिवर्णाम में प्रिवर्थित होती है तो अभी जैसे अभी कम हो गया अभी 118 पर आगया है कॉंग्रेस और बिरासी पर चले गया है भारती जुनता पाखे लेकिन यह तो त्याय लग रहा है कि कॉंग्रेस ने भाजपा को वहां पठ्खनी दे दिया है और यह अपेक्षित था अपेक्षित इसलिए था कि अब एक लहर पूरे देश में ध्यान रखिया है इस बात की चली क्या भारतिय जंता पार्टी बारतिय जंता पार्टी अर्थक वह भारतिय जंता पार्टी वह अडवानी वाली भारतिय जंता पार्टी जो कभी अपनी चाल चरित्रों चेहरे के कारण आम जंता के बीच में उसे एक ब्यापक और यह कारण है कि जो भारतिय जन्ता पाटी कभी लोग सबहाद में बातर दो सीटे थी सिर्फ दो सांसे दोंगे थे हाथ 300 से उपर जन्ता का समथ निला था यह भारतिय लोग दंतर की खुश्मू है और जो लोग कहते हैं हमारे भारती की जन्ता को भारत के मददाता को छमा क करेंगे पीड़ कभी होती है मारकंडे कार्जों सुखें जैसे व्यक्ति ने पिछले दिनों किपनी की थे कि देश के लब्वे प्रदीश्ट जन्ता मुर्क जोट पोचे थे दिनको कि क्या सच मुच लेकिन वे उनका अपना आकलन था और अनेक मुद्धों पर उनकों इसके बार नहीं कर पाती है लेकिन यह जो गुजराद के जो परणाम के जो गुजहान साथ में आ रहे हैं उससे ऐसा लगता है कि इस बार मदाता ने गुजराद करनाटा के मदाता ने अपने भानेस बना लिया था कि नहीं हम किसी को भी किसी से अखादे किसी भी राज दल को उस अहंकार के तलाब में डुपती नहीं लगाने देंगे जहां अस्नान करने के बाद वो सुन को ताराशा समझने लगे या अपने को अजय ही समझने लगे क्योंकि लोक तंत्र में अस्नी ताकर जंता के बास है जंता इसे बार बार जिन्मित करती है और सबो की निगाहें करनाटर के चुनावों पर इस ही लगी थी यह पुशा जार था कि क्या मोदी का मैजिक मोधी का जादू, मोधी का गरिश्मा कामरा पाएगा, जिस प्रकार के दावे भाजपार जन्ता पार्टी करती रही है, या फिर परिवर्तर निरूप में वहां के बद्दाता भारते जन्ता पार्टी को आशियत पर रखकर कोंगरेस्पों साम्मे लाएगी, या जो तिस्ती जो हजूत अस्थानी है, जन्ता अदल सेकुलर उन्ती पाते हैं, लेकिन उन्ती सिती, अब जो ताज़ा जो आकड़ी अभियार है, कॉंगरेस्ट एक सो नौ और पचासी पर बीजेपी और सताइस सीटो पर जेडियस को बढ़त मिल रही है, या रुजहान है, फिर बता रह या फिर जेडियस के समर ठाज़ा है, ठीक है, राजनी थे, इसमें काफी बाते होती हैं, अगर किंग मेकर के भूमिका में जेडियस बहुत जाती है, तो जाहिर है, कि उनकी मांगे बड़ी होंगी, और भार के जन्ता पार्टी को अलग रखे नहीं कोई आश्चर नहीं, कि जायद कॉंग्रेस मुख्यमंत्री पद भी जेडियस को दे दे, इसमें कोई आश्चर नहीं की बात नहीं है, जो कि कॉंग्रेस के सामने अभी एक लक्ष है, बहार के जन्ता पार्टी को सक्ता से बहार रखना, जो कोई इस सिर्फ कर्णाटिक चुनाओं की बात नहीं है, और निश्चे ही अगर यहां पर भारतिय जन्ता पार्टी सक्ता से बहार होती है कर्णाटक में, तो फिर एक प्रियास जो अभी चल दे हैं विपक्षी दलों के बीच, एक जुठ हो करके, एक मंच पर आकर भारतिय जन्ता पार्टी को चुनोती देने की है, तो यह तैह जा जाएंगे, तो कि यह चुनवा परड़्डाम उन्हें प्रिड़ना जाएंगे, कि हाँ, बहार के जन्ता पार्टी को पराजित किया जा सकता है, अभी तक जो यह परचारी कियाता है, यह जो मोदी और शाह की जो जोड़ी है, उसे हराना आसान नहीं है, बल्कि वाज़े हो हो चुके हैं, लेकिन अब जो हमारे अपनी विरादरी के लोग हैं, हमारे विडिया कर भी हमारे पत्रकार, हमारे राजी दिक निस ले सकते हैं, अब उन पर भी कही तरह के आरूप रहते हैं, उनकी निश्पक्षता को लेकर, उनकी निड़ता को लेकर कही तरह के आरूप क्योंकि मैं आधियान जाओ अभी पिछले दिन हो जब तीन महत्तों कुछ राओ हुए थे देश्टे एक गुजरात विधान सभा एक निमाचार विधान सभा और दिल्ली एंसिटी प्रणामत्या हुए गुजरात अभवाद को रुप में चुड़ा सकता है प्रणामंत्री ब कुछ दूसके पच्छ में हबाद चलती है लेकिन उसके बाले है फिक जिस तरह से यहां अभी करनाटक में जो पूरी ताकत जिस प्रकार से लगाई भारती जत्ता पार्टे नहीं माचल प्रदेश में लगाए थी लेकिन वहां कौन इसकी सरकार बनी और तो और जिस पार्टे की चीटिती है अर्था जो अजये वाली बात कही जाती है भारती जंदर पार्टे पक्षपे वैसा खुछ नहीं है मोदी को प्राविजित किया सकता है बार्दी जर्टा पार्टी को प्राजित किया सकता है यह इमाचल प्रदियसौफ एंसीटी के चुड़ाव परणान में था और यह जो ताजा आज अब फिर बताता हूं यह अभी दुझान आ रहे हैं अभी सुबह के नो बज के 40 मिट अभ पाएगी वह पुला सक्ता में नहीं आया पाएगी अब चुके जो आंकड़ी जो कभी बुलट फे जो बिल्कुर करते हैं आई पील किकेट के खेल की तरह कभी आगे कभी पीछे वो इस सिते भी हो रही है अभी कॉंग्रेस 112 सित पर आई है 113 का जादू यांक्रा से एक कम अगर प्रिवनाम में परिवर्तित होते हैं तो फिर सबसे बड़ी पाएगी कुरुप में कौमेस दूबरती है और तब जाही रहे हाला कि राजित में इन दिलों परिश्वाली नहीं करनी चाहिए लेकिन जो अस्थापित परंपरा है और जिस अधार पर हम राजितिक अगर उसे धूरी बांग ले तो फिर जेडियेस का समर्थन कॉंग्रेस को मिलेगा चाहे वे बहुत बड़ी सौद्यबाजी के उलग कर ले हो सकता है कि वो मुक्पंत्री की उनसी भी बांग ले और कॉंग्रेस संकार भी कर ले यह भी समाहना है लेकिन परणाम यह हुगा क बांग जन्ता पाटी को बहुत बड़ी शर्म के सामना करना पड़ जाएगा चुकि यहां पर ध्यान लगे अब जो चुलाई पिछले बहुत जो होते चले आए हैं जहां जहां बांग जन्ता पाटी की जीत हुए है सिर्फ रोकसभाव में भी जो विशाल बहुमत मिला उस उसका स्रे उसका स्रे सिर्फ और सिर्फ ब्रहान मंत्री मोधी को दिया जाता और किसी को नहीं पार्टी को नहीं दिया जाता है वो सारा स्रे मोधी को मिलता है तो जाहिर है कि जब जीत की अवस्था में श्रे मोधी को मिलता है तो बराजय की अवस्था में भी उसका सारा का सारा दोश उनके सिख बने जाएगा चाहे कोई कितनी भी लिपाप होती करने की कोई चीज़ कर ले कोई कितना भी बचाओ कर ले लेकिन यह हकीकत है और यह हकीकत है और यह हकीकत यह जन इक्षा है मैं यह दोरा देना चाहता हूँ यह चुनाव परणाम किसी एक राजी के विधान समा के चुनाव परणाम के रूप में न ले चुकर यह यह जो करनाटक है इसे बोते हैं कि यह दक्षिन का द्वार है भारती जंदा पार्टी के लिए दक्षिन में एक मात्र करनाटक जहां उसकी सरकार थे अगर वहां से वापदस्थ होते हैं बाहर होते हैं तो फिर इस्ठिती यह होगी कि दक्षिन का द्वार उनके लिए बंद हो जाएगा यह एक बहुत बड़ी पराजाए विशे इस रूप से प्रधारान मंत्री नरिंदर मोदी के लिए होगी है उनके रण नीटी कारों के लिए होगी और जन्ता की जो यह इच्छा है उसे इस रूप पर देखा जाना चाहिए कि हम सब कुछ परधास करते हैं करस्ता कर रहे हैं आज जो कमर तोड़ बहंग आई हैं देश में आज जो बेरुज़गारों की जो बड़ी फोज कड़ी है उस पर कोई चर्चा नहीं होती है कि हमारे भारत का लोग तंत्र किस तरस से नर्केवल जिवीत रहे और मुझ बूती क्यों बड़े हैं अद इस लोग तंत्रिक समस्दिय पूणाली पद्रती में अपना शासन चलाते हैं अपना जंता क्या बीच सारे राज़गर जाते हैं उस पर कोई समझोता करने को भारत की जंता नहीं है और यही कारण है कि आज जो ये चुनाव प्रिड़ाम अभी आ रहे हैं एक बार फिल्म यह जो आंकड़ा बदला है रुजहां का 114, 113 दुखा है कि बहुमत का जादू याकड़ा, 114 पर कॉंग्रेस और 80 पर बीजेपी आ गई है और 24 पर जेटियस जा रही है यह अभी कताजा है तो यह जो रुजहां है प्रिड़ाम में परिवर्दित होते हैं तो यह भारतिय जंता पार्टी के तिजारों को उसके निर्थित तो उसके नेती निर्थारों के लिए एक बहुत बड़ी चुनोती होगी और भारतिय लोगतर की यह एक ऐसी विजय होगी जिसका असर कुछ महापश्चारत जो लोगसभा के चुनाओं होने वाले हैं और निश्ची तुरूप से पढ़ने वाला है और जैसे मैं फिर दोहरा तो यहां पर यह हमारे एक अकेले किसी एक पत्रकार की इच्छा की बात नहीं है जब हम एक निश्पक्ष पत्रकार की उप में आपसे रूपरू होते हैं तो हम उस जन भावना को आपके सामें रखते हैं जिनके बीच घूंते हुए हमें हर पल वो महसूस होता है एहसास होता है कि हमारी जन्ता जाती किया है वो हमंगारी परदास कर लेगी वो बिरुजगारी परदास कर लेगी वो कानूम ब्योस्ता परदास कर लेगी लेकिन किसी भी कीमत पर लोग तंतर के साथ समझोता नहीं करेगी और हुआ इस बात को बार बार ऐसे चुनाओं के माध्याँ से अपनी इच्छा का प्रदश्र करती है अपनी इच्छा को सार्जिन करती है और हमारे जैसे पत्रकार आपके सामें उस सचाई को लाकर आपको चिंतन मरन के लिए बिशे जेते हैं बलकि प्राड़त्रा करते हैं और आशा करते हैं कि जैसे हम और आप कोई भी आम जन्ता से अलग नहीं हम सबी हाम जन्ता के ही सदसे है अलग अलग दिशिस परिस्टियों में अलग अलग वर्ग में अलग अलग राजदल में अलग अलग इच्छाओं के भी खली बाढ़ते है लेकिन यह सच्चाई अपनी जगह मौजूद है कि जब भारतिय लोग तंत्र के अस्तित्यों की आएगी तो वहां पर पूरा देश एक है। वहां कोई भारतिय जन्ता पाटी नहीं है, कोई कॉंग्रिस नहीं है, कोई समझवादी पाटी अन्य दल नहीं है। वहां एक भारत है और एक भारतिय है। हम सभी भारतिय हुआ हैं जो लोग तंत्र के नाम पर फूरी समझवादार नहीं कर सकते हैं। और हमें जो यह औसर मिलता है चुनाओ के द्वारा अपनी इच्छा को परदर्शित करने का बलकि अपनी ताकत को परदर्शित करने का उसका भरपूर उप्योग हम करते हैं। आज करनाटक का जो परदर्व अभी तक जो सामने आ रहा है रुजान के रूप में उससे तो एही लग रहा है कि जंता ने जो मानस बना लिया था जिस प्रकार से ओपीनियन पोल पहले आयते एक पोल पहले आयते यह वहां की जंता इस बार भाती जंता बाकी को सबग सिखा इसे नहीं को भार्दी जन्ता पार्टी से प्रिड़ना है। इसलिए वो चाहते हैं कि वो भी लोगतंतर के रास्ते पर चले और जन्भावना का आधर करें। और घर्ब तरह से लोगतंतर के मार्ग पर चलते हुए आप विकास के जो आश्वासन आपने आम जन्ता को दिये हुए है। जन्हीत में जो आपनी उजनाओ की भोशना की हैं जो नीतिया भी बनाई हैं उनका इमन्दारी प्रूबर की रहनमन किया जाए ताकि आम जन्ता लावानमीत हो सके उसे आज जो देख्टे के रूप में जो भंगाई है उसे छुटारा मिल पाए। अगर सत्य जिमन्दार हो जाएगी अगर सत्य पर्तिबद हो जाएगी अगर सत्य जन्हीत में कदब उठाने के लिए किसम खा लेगी तो फिर एक पंगाई का देख्टे क्या एक बेभुज़गारी का देख्टे क्या ऐसे सैक्रोन दिर्ट देठ्ज सामने आ जाये भारत की जन्ता सक्षब है उनसे मकाबला करने के लिए और जो कुछ निद्य सरकार बनाएंगी सरकार जिस मार्क पर चलेंगी जन्ता के हिक में पूरा का पूरा जन समर्थन उस सरकार की निती को मिलेगा की उजनाव को मिलेगा इस बात को ध्यान रखे यह भारतिय लोगतंत्र है यह हमारा भारत है जो सब कुछ बढ़ास कर लेगा लेकि फुरों कुना दरादों लोगतंत्र के नाम पर कुछ समझ होता नहीं और यह अगर जिस पकार के रुज़ान करना कर चुनाव के आ हैं अगर यह प让 में परवर्थित होते हैं को एक बार इस बात की फिर उसची हो जाएगी gewऻ भारत्थी जनता सरो परी है हरती दूंत्र सरो परी है इसके साथ कोई खिलवाल करने की कुछिस न करे भारतिये जनता की ताकथ को पूह पत्र हांखने की कूसिस न करे बहार के लोग तंतर की भावना जो जन्हित अधारित है उसे कोई कम तर आखने की कोशी सुनर करे जो ऐसा करेगा उसे जन्ता सबक सिखाया कि जब उसे मौका मिलता है जो लोग में बद्दान करने का अर्था यह फैसला करने का जब बहुत सा रहता है उसा अधिकार मिलता है कि आप अपने शास्त को चुन लो तो उसका वो निड़ता पुर्बत उप्योग करती है और वह लोग तंतर के हित्व उप्योग करती है अपवाज सरूप कोई जटी वीशेश हो सकता है अपवाज सरूप कोई दल वीशेश हो सकता है लेकिन व्यापक उनसे अगर देखेंगे तो भारत की जंता भारत का बदाता है सिर्फ और सिर्फ लोग गंत्र के हिद को ध्यान में रखते हुए भारत के हिद को ध्यान में रखते हुए भारत माता के अस्टितों को ध्यान में रखते हुए अपना मद्दान करता है और कोई दूसरी बाते तुम्हें परभावी नहीं कर पादे है